हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं हरे dhaniya की chutney. उसके लिए यहाँ पर dhaniya देखिए मैंने बारीक काट लिया है, नींबू लिया है, सींग जिसे कि मैंने भून दिया है। यहाँ पे थोड़ा सा हरा लहसुन मैं लूँगी, जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। और यहाँ लिए हैं चने जिनके छिलके मैंने निकाल दिए हैं। hari mirch तीखी वाली मैंने ली है चार से पाँच, आप अपने स्वाद के अनुसार ज़्यादा कम ले सकते हैं। अब dhaniya, हरा लहसुन और मिर्ची को अच्छे से पानी में आप धो लीजिए। ये इस तरह से आप धो लीजिए। अब मिक्सचर में आप dhaniya, चना, सींग, अदरक, थोड़ा सा चाट मसाला, नमक भी डाला है मैंने, नमक, मिर्च और ये थोड़ी सी हींग डाल देंगे। अब यहाँ पर एक नींबू मैं इसके अंदर इस तरह से स्क्वीज़ कर दूँगी। नींबू के कारण इसके अंदर एक खट्टा टेस्ट आता है जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। मिक्सचर में इसे आप बारीक पीस लीजिए, थोड़ा सा पानी आप ऐड करिए आपके टेक्सचर के अनुसार, आपको जिस तरह का टेक्सचर चाहिए उस अनुसार। देखिए ये थोड़ी गाढ़ी है, थोड़ा सा पानी इसमें मैं ऐड करूँगी। आप इसे सैंडविच, वड़ा पाव के साथ खा सकते हैं। यह सैंडविच की chutney बहुत ही स्वादिष्ट है।